नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी आप सभी का अपने चैनल Journey Of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, घर पर होंगे और सुरक्षित होंगे। गाइस, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर एक वीडियो लेकर आई हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपको मेरे चैनल पर वही चीज़ें अपलोड मिलती हैं जो आप डिमांड करते हैं, तो ऐसे ही आज आपकी ही डिमांड पर मैं एक प्ले स्क्रिप्ट राइटिंग आपके लिए लेकर आई हूँ। जैसे कि बहुत सारे बच्चों ने ये कमेंट किया था कि मैम प्लीज़ एक वीडियो इस टॉपिक के ऊपर अपलोड कर दीजिए, तो आपकी इम्पोर्टेंस को देखते हुए, आपकी नीड को देखते हुए मैंने ये वीडियो आपके लिए तैयार की है। दोस्तों, अगर आपको मेरे द्वारा किए गए ये सारे एफर्ट्स, मैं जो आपके लिए अच्छा-अच्छा कंटेंट लाती हूँ, पसंद आते हैं, तो प्लीज़ आप सबसे एक छोटी सी विनती है, छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए, आपका कुछ नहीं जाएगा एक वीडियो लाइक और सब्सक्राइब करने में, तो प्लीज़ मुझे आप लोगों से ही मोटिवेट मिलता है, तो प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस अपनी डिमांड पर आगे पाते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं play script writing an important event of Tegh Bahadur. अब देखिए, पहले टॉपिक को आप समझिए, उसके बाद आप कोई भी टॉपिक लिखते हैं, ऐसा नहीं कि आपने टॉपिक पढ़ा और लिखना शुरू कर दिया, नहीं, जब आप टॉपिक पढ़ते हैं तो ज़रूरी है कि उस टॉपिक की एक-एक वर्ड को समझना, ताकि आप एक अच्छा, अ, राइटिंग उसके ऊपर कर सकें। तो प्ले स्क्रिप्ट राइटिंग लिखनी है आपको an important event of Guru Tegh Bahadur. Guru Tegh Bahadur ji थे जो, उनके एक इम्पोर्टेंट इवेंट जो भी उनका रहा होगा उसके ऊपर आपको एक प्ले स्क्रिप्ट राइटिंग लिखनी है। तो चलिए, प्ले स्क्रिप्ट राइटिंग मतलब एक, अ, रोल के रूप में लिखना है, एक स्क्रिप्ट लिखनी है, एक कहानी के तौर पर आपको पूरा ये उनका जो इम्पोर्टेंट इवेंट है वो बताना है। तो स्टार्टिंग ऐसे करेंगे, our society has always needed such great man who sacrifice inspire us to give up our lives but do not give up the truth. तो हमारी सोसाइटी को हमेशा सदा ऐसे महान लोगों की ज़रूरत है जो हमारे लिए अपने बलिदान के लिए हमारी इंस्पिरेशन रहे हैं। ठीक है, उन्होंने अपना जीवन त्याग दिया लेकिन सच का मार्ग नहीं छोड़ा। One of the great man was great sacrificers Guru Tegh Bahadur ji. ऐसे ही एक महान व्यक्ति, महान बलिदानी व्यक्ति Guru Tegh Bahadur जी थे। He was the ninth guru of Sikhs. वो गु-, जो सिख थे उनके नौवें गुरु थे। He was the youngest son of Guru Har-, Hargobind Singh. तो हरगोबिंद सिंह थे जो उनके सबसे यंगेस्ट, सबसे यंगेस्ट ये बेटे रहे हैं। He was known as the Dhruv star of Sikh. तो अगर हम इन्हें सिखों का ध्रुव तारा, जो कि आप देखते हैं कि आसमान में जो ध्रुव तारा होता है वो सबसे ज़्यादा चमकता है, तो ऐसे ही जो Guru Tegh Bahadur हैं वो भी ध्रुव तारे के समान ही चमकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। In first April 1621 a child born in Amritsar. तो 1 अप्रैल 1621 में एक, एक बच्चा अमृतसर में जन्म लेता है, विच नेम्ड त्यागमल, जिसका नाम त्यागमल था। He was very intelligent, वो एक बहुत ही होशियार था। He was brave and fearless nature since childhood. वो बचपन से ही आ, कह सकते हैं बहादुर और बिना भय के रहने वाला एक बच्चा था। At the age of just 14, जैसे ही वो 14 ईयर्स के होते हैं, he showed valour in the war against the attack of the Mughal. वो अपनी बहादुरी जो मुगल्स के खिलाफ जो एक लड़ाई हुई थी, युद्ध हुआ था, उसमें दिखाते हैं। इम्प्रेस्ड बाय his bravery, उनकी ब्रेवरी से इम्प्रेस होकर his father change his name from Tyagmal to Tegh Bahadur. उनकी इसी बहादुरी से प्रभावित होकर उनके जो पिता हैं उनका नाम त्यागमल से हटाकर तेग बहादुर कर देते हैं, मतलब जो सबसे बहादुर है। In his earlier days he learn several language such as Gurmukhi, Hindi, Sanskrit and religious philosophy when he was known as Tegh Bahadur. तो उनके अपने पहले बचपन से ही उन्होंने बहुत सारी लैंग्वेज सीख ली थी, जैसे Gurmukhi, Hindi, Sanskrit and other religious philosopher when he was known as Tegh Bahadur. He spend his time in studies and meditation. तो वो अपना ज़्यादा समय पढ़ने में और मेडिटेशन करने में ही गुजारते थे। Time passed and soon he got married at Mata Gujri ji at Kartarpur in 1632। समय बीतता गया और समय जैसे ही बीतता रहा उनका विवाह माता गुजरी जी से करतारपुर में 1632 में हो गया। तो देखिए कहानी चल रही है तो आपको ऐसी ही स्क्रिप्ट लिखनी है। Soon the responsibility of instruction the guiding the Sikh community was Guru Tegh Bahadur. He sacrifice his life for the welfare of people. उन्होंने अपना जो जीवन है वो लोगों के वेलफेयर में, उनके आ, कह सकते हैं कि अच्छे कार्यों में बलिदान दे दिया। The important event of the Guru Tegh Bahadur ji life, जो इम्पोर्टेंट इवेंट है Guru Tegh Bahadur जी की लाइफ का, इज डिफेंड वंस रिलीजन, मतलब धर्म की रक्षा करना है। November 1675 on this day when he was beheaded by Mughal emperor Aurangzeb. तो उनका जो सिर कलम कर दिया गया था, सिर काट दिया गया था 1675 में। Often referred to as Hind di Chadar, which means shield of India. Guru Tegh Bahadur ji is considered as the most selfless martyr. तो उन्हें एक महान बलिदानी व्यक्ति के नाम से जाना जाता है। The Mughal ruler wanted to convert all Indian Muslims. तो जो मुगल रूलर थे उस टाइम, मुगल रूलर जैसे कि आपको पता चल गया है कि औरंगजेब थे, वो क्या चाहते थे कि जो सभी इंडियंस हैं वो क्या बन जाएं, मुस्लिम बन जाएं, उनका धर्म परिवर्तन हो जाए। He wanted everyone to either take up Islam और else be prepared by execution, कि हर एक व्यक्ति इस्लाम को अपना ले। After this announcement by Aurangzeb, Aurangzeb के इस अनाउंसमेंट के बाद, इस घोषणा के बाद, a group of 500 Kashmiri Pandit led by Pandit Kripa Ram went to seek help the Guru Tegh Bahadur at Anandpur Sahib. तो ऐसे ही 500 कश्मीरी पंडित मिलकर Guru Tegh Bahadur जी के पास उनसे मदद मांगने के लिए जाते हैं। On hearing this atrocities of Aurangzeb, Govind Rai, the son of Guru Tegh Bahadur, declared that it was only father who can solve this problem. तो जैसे ही ये बात जो गुरु, अ, तेग बहादुर जी थे, उनके बेटे थे गोविंद राय, उनको पता चलती है, तो वो कहते हैं कि आपकी जो समस्या है, उन कश्मीरी पंडितों से कहते हैं कि आपकी जो समस्या है उसका समाधान सिर्फ मेरे पिताजी ही निकाल सकते हैं। The ninth Guru of Sikhs readily agreed to help the Pandit. तो ऐसे ही जो नाइन्थ गुरु कौन है, Guru Tegh Bahadur जी, वो पूरे एग्री हो जाते हैं पंडित की हेल्प करने के लिए। He asked them to inform the Mughal ruler that he, if he able to convert Guru Tegh Bahadur, then all would follow the suit. मतलब अब इसका मतलब समझिए बच्चों, जो Guru Tegh Bahadur जी हैं वो कहते हैं कि जाओ मुगल शासक औरंगजेब से कह दो कि अगर वो मेरा धर्म परिवर्तन कर देते हैं तो जितने भी लोग यहाँ पर रह रहे हैं सबका ही धर्म परिवर्तन हो जाएगा, सभी धर्म परिवर्तन कहला करवा लेंगे। तो ये बात Guru Tegh Bahadur जी कहते हैं। After Aurangzeb come to about This Guru Tegh Bahadur was arrested and prevent before the Mughal ruler. तो ये सुनकर, ये शब्द जो है ये सुनकर औरंगजेब वहाँ आता है और जो Guru Tegh Bahadur जी है उस उनको अरेस्ट कर लेता है, बंदी बना लेता है। Guru Tegh Bahadur clearly refused to take up Islam. और जो Guru Tegh Bahadur जी होते हैं वो पूरी तरह से ये मना कर देते हैं कि मैं इस्लाम नहीं अपनाऊंगा। As a result he along with the followers were physically tortured for five days. और जो Guru Tegh Bahadur जी हैं उनको पूरी तरह से मारा जाता है, पीटा जाता है, टॉर्चर किया जाता है पूरे पाँच दिनों तक। एज अ रिजल्ट, और अंत में Aurangzeb beheaded him the Chandni Chowk in the broad daylight. तो और सूरज की रोशनी में चांदनी चौक के चौराहे पर जो औरंगजेब होता है वो Guru Tegh Bahadur जी का सर कलम कर देता है, सर धड़ से अलग कर देता है। इस बात पर Guru Tegh Bahadur जी कहते हैं कि मैं अपनी पगड़ी नहीं उतारूंगा, भले ही अपना धड़ उतार दूंगा। तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। At last you can write Guru Tegh Bahadur who gave his life to protect the religion of others will always be in our heart. तो Guru Tegh Bahadur जिन्होंने अपना जीवन दूसरों के धर्म के बचाने के लिए बलिदान कर दिया, ऐसे महान व्यक्ति हमेशा हमारे हृदय में रहेंगे। तो बच्चों ये आपकी एक प्ले स्क्रिप्ट थी, I hope आपको पसंद आई होगी। और आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके लिए जो जो टॉपिक इम्पोर्टेंट होते हैं वो सभी टॉपिक्स आपको मेरे चैनल पर मिल जाते हैं। तो प्लीज़ आपके लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल चैनल है, तो प्लीज़ दोस्तों, और मुझे आप लोगों से ही मोटिवेशन मिलता है। और कैसा ये स्क्रिप्ट लगा आप मुझे एट लास्ट ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ ही किसी इम्पोर्टेंट टॉपिक पर आपको ऐसे चाहिए, पोएम चाहिए, स्लोगन चाहिए या स्क्रिप्ट राइटिंग चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। तब तक के लिए all the best for your competition. Thank you so much.